Welcome back my basic class. तो पिछली क्लास में हमने आपको पास्ट परफेक्ट टेंस बनाना सिखाया था। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उस वीडियो का लिंक दे दिया है, आप चाहो तो वह वीडियो देख सकते हो। आज के इस वीडियो में हम आपको पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस बनाना सिखाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को कैसे पहचानेंगे, इसकी पहचान क्या है। तो पहचान हमने यहाँ पे लिखी है, जिन हिंदी वाक्यों के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे आदि शब्द आते हैं तथा कार्य जारी रहने का समय दिया होता है। जैसे यहाँ पर हमने एक उदाहरण लिया है, कुत्ता एक घंटे से भौंक रहा था। तो देखिए वाक्य के अंत में रहा था शब्द आया है और यहाँ पर भौंकने का समय दिया है एक घंटा। तो ऐसे वाक्यों के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे शब्द आते हैं और कार्य का समय दिया होता है। अब बात करते हैं कि पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को कैसे बनाएंगे, इसके बनाने के नियम कौन-कौन से हैं। तो पहला नियम है, इन वाक्यों में सहायक क्रिया had been लगाते हैं, चाहे कर्ता एक वचन हो चाहे कर्ता बहुवचन हो, दोनों कर्ताओं के साथ में सहायक क्रिया had been का प्रयोग करते हैं। नियम नंबर दो है, इन वाक्यों में मुख्य क्रिया की फर्स्ट फॉर्म में ING जोड़ते हैं। नियम नंबर तीन है, इन वाक्यों में निश्चित समय से पहले since का प्रयोग करते हैं तथा अनिश्चित समय से पहले for का प्रयोग करते हैं या for लगाते हैं। अब बात करते हैं निश्चित समय और अनिश्चित समय को कैसे पहचानेंगे। तो देखिए, घड़ी का फिक्स टाइम और कैलेंडर की फिक्स डेट निश्चित समय के अंदर आते हैं। घड़ी का फिक्स टाइम और कैलेंडर की फिक्स डेट और पहाड़, जैसे दोपहर, सुबह, शाम, रात, ये निश्चित समय में आते हैं। तो निश्चित समय से पहले हम since का प्रयोग करेंगे और बाकी अनिश्चित समय में हम for का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने उदाहरण लिए हैं, आ, वह सुबह से पार्क में टहल रहा था। तो देखिए यहाँ पर सुबह है और सुबह एक पहर है, तो ये निश्चित समय है। तो किसे कैसे करेंगे इसको, वह सुबह से पार्क में टहल रहा था, तो इसमें करता है वह, ठीक है। तो वह की अंग्रेजी है ही, ही। अब यहाँ पर एक वचन करता चाहे बहुवचन करता हो, दोनों के साथ में हम had been का प्रयोग करेंगे, सहायक क्रिया लगाएंगे यहाँ पर had been, he had been. अब यहाँ पे मुख्य क्रिया है टहलना, तो टहलना की है वॉक, डब्ल्यू ए एल के, इसमें आई एन जी जोड़ेंगे, आई एन जी, ठीक है। He had been walking. अब कहाँ पे टहल रहा था वो, पार्क में, तो इन पार्क। अब आएगा कब से टहल रहा था, सुबह से, तो सुबह यहाँ पर निश्चित समय है, तो यहाँ पे लगाएंगे since, since मॉर्निंग।
वह सुबह से पार्क में टहल रहा था, ये हो चुका है he had been walking in park since morning. ठीक है, अगला है यहाँ पर तुम दो घंटे से पतंग उड़ा रहे थे। तो यहाँ पर देखिए दो घंटे से, अब दो घंटे घड़ी में बजते नहीं है, ये अनिश्चित समय है। तो यहाँ पे तुम है इसमें कर्ता, तो you सहायक क्रिया had been लगाएंगे, सॉरी had been. अब यहाँ पे मुख्य क्रिया है उड़ाना, तो फ्लाई, फ्लाई में ING जोड़ेंगे, फ्लाइंग। कर्म है यहाँ पर पतंग, तो काइट। अब यहाँ पे समय है दो घंटा, तो दो घंटा यहाँ पर अनिश्चित समय है, तो यहाँ पे लगाएंगे for, for two hours. Hour means होता है घंटा, और यहाँ पर दो घंटे हैं तो आवर्स। ठीक है, अगला है राजेश दो बजे से सो रहा था। अब यहाँ पे देखिए दो बजे, अब दो तो घड़ी में बजते हैं तो ये निश्चित समय हो गया, तो इसमें हम since का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे करता है राजेश, तो सबसे पहले हम अंग्रेजी लगाएंगे राजेश की, राजेश सहायक क्रिया had been. अब यहाँ पे मुख्य क्रिया है सोना, तो सोना की है sleep, S L double E P, इसमें ING जोड़ेंगे, स्लीपिंग। अब यहाँ पे दो बजना जो है निश्चित समय है, तो यहाँ पे लगाएंगे since, since दो बजे की है two o'clock, o'clock means होता है बजना। ठीक है, अगला उदाहरण है यहाँ पर मेरा भाई 2020 से आगरा में रह रहा था। तो यहाँ पर निश्चित डेट है कैलेंडर की 2020, तो इसमें भी since का प्रयोग करेंगे। तो मेरा भाई यहाँ पर करता है, तो इसकी अंग्रेजी दोनों की साथ में आएगी, तो यहाँ पे करेंगे my brother, my brother had been, had been. अब मुख्य क्रिया यहाँ पर रहना, रहना की एल आई वी ई, लेकिन ING जोड़ेंगे तो लास्ट वाली ई को हटा देंगे, तो L I V I N G कर देंगे हम इसको, लिविंग इन आगरा। अब कब से रह रहा था, 2020 से, तो ये निश्चित समय है, तो यहाँ पे since लगाएंगे, since. अब इसको कर देते हैं गणित में ही 2020, तो ये हो चुका है my brother had been living in Agra since 2020। तो इस तरह आप जो है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस बना सकते हो। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर भी सिलेक्ट कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगली क्लास में हम आपको फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस करना सिखाएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं। फिर मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।